हाँ जी दोस्तों, तो मेरे हाथ में है ये दो फ़ोन, जिनमें से एक है Redmi Note 9 Pro और दूसरा है Redmi Note 9 Pro Max। और दोस्तों जो M2 Pro, जी हाँ Poco M2 Pro जो लॉन्च होने वाला है सात जुलाई को, वो भी बिल्कुल ऐसे ही दिखने वाले हैं। सिर्फ वहाँ पे डिफरेंस ये होगा कि जो कैमरा मॉड्यूल है इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा फ्लैश लाइट, और ये जो ब्लैक वाला एरिया है ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो कुल मिला के एक रीब्रांडेड वर्जन फिर से होने वाला है, और ये होने वाला है एक बार global Redmi Note 9 Pro का एक रीब्रांडेड वर्जन। जी हाँ, सारी स्पेसिफिकेशन आपको वही देखने को मिलने वाली हैं जो कि हमने वहाँ पे देखी थी, और उसे नाम दिया जाएगा Poco M2 Pro। लेकिन दोस्तों Poco M2 Pro हो सकता है बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 15,000। जी हाँ, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, चलिए आज की इस वीडियो में बात करते हैं इसी बारे में। स्पेसिफिकेशन तो आपको बताने ही वाले हैं कि क्या क्या आपको मिलने वाली है Poco M2 Pro में, लेकिन ये भी बताने वाले हैं कि ये बेस्ट स्मार्टफोन कैसे हो सकता है। तो चलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों डिज़ाइन की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही डिज़ाइन आपको देखने को मिलने वाला है। ऐसा ही क्वाड कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो ब्लैक पार्ट है वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा और डायरेक्टली आपको एक फ्लैश लाइट देखने को मिलने वाली है। जो बैक डिज़ाइन है वो भी बिल्कुल ऐसा ही होगा। जी हाँ, ग्लॉसी फिनिश के साथ में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे रेडमी की जगह लिखा हुआ आएगा पोको। अगर मैं बात करता हूँ फ्रंट साइड से, तो वो भी बिल्कुल डिट्टो होने वाला है। जी हाँ, आपको सेंटर में एक पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, जिसको कि रेडमी या पोको कहता है डॉट नॉच डिस्प्ले, और यहाँ पर आपको मिलेगा साइड में fingerprint sensor, side mounted fingerprint sensor आपको इस फोन में भी देखने को मिलने वाला है। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसर की, तो बिल्कुल सेम यही चिपसेट स्नैपड्रैगन 720G chipset के साथ में आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों वेरिएंट की, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी ये है कि यह फ़ोन आपको छः जी बी रैम से स्टार्टिंग होता हुआ देखने को मिलेगा। जी हाँ, जैसे कि हमने Redmi Note 9 Pro में देखा है, वहाँ पे हमें चार जी बी वाला वेरिएंट भी देखने को मिल जाता है, लेकिन Poco M2 Pro का जो स्टार्टिंग वेरिएंट होगा वो छः जी बी होगा। जो की हाईलाइट फीचर है इस फोन का वो होने वाला है तैंतीस वॉट का चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग, जो कि हमें Redmi Note 9 Pro Max में देखने को मिली है, वही चार्जिंग आपको देखने को मिलने वाली है Poco M2 Pro में। कैमरा की बात करते हैं तो क्वाड कैमरा सेटअप, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। ये आपको चार कैमरा देखने को मिलेंगे बैक साइड में। फ्रंट साइड में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलने वाला है। और अगर हम बात करते हैं डिस्प्ले की, तो आईपीएस पैनल आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल यही डिस्प्ले होगा। फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन होंगे और जो स्क्रीन साइज होगा वो भी 6.67 इंचेस का ही होने वाला है। तो कुल मिलाकर ऐसे फीचर्स आपको देखने मिलने वाले हैं Poco M2 Pro में, लेकिन यह फ़ोन एक बेस्ट डिवाइस हो सकता है अंडर 15,000। अब दोस्तों उसका सबसे बड़ा रीज़न तो यही है कि ये पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में आने वाला है। जी हाँ, अंडर 15,000 रुपीज़ की प्राइस में आपको ये फ़ोन देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों हमें यहाँ पर जो वेरिएंट देखने को मिलेगा वो होने वाला है सिक्स जी बी। जी हाँ, ज़्यादातर चांसेस यही है कि जो स्टार्टिंग वेरिएंट होगा वो छः जी बी से स्टार्ट होगा। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि अभी जो हम Redmi Note 9 Pro में वेरिएंट देखते हैं चौदह हज़ार रुपये की प्राइस में, वहाँ पे आपको चार जी बी मिलता है, लेकिन इस बार आपको मिलने वाला है छः जी बी रैम वेरिएंट। और इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों चार्जिंग स्पीड की, तो 33 वॉट का चार्जिंग आउटपुट आपको देखने को मिलेगा, जो कि हमें देखने को मिलता है Redmi Note 9 Pro Max में, जिसका प्राइस है लगभग सत्रह अट्ठारह सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार रुपये प्राइस है, और वो हमें पंद्रह हज़ार रुपये से कम की प्राइस में देखने को मिलेगा।
और इस प्राइस में, जी हाँ, पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में कोई भी ऐसा स्मार्टफोन नहीं है जो कि आपको तैंतीस वॉट की चार्जिंग देता है। रियलमी सिक्स है, लेकिन वहाँ पे आपको तीस वॉट का चार्जिंग देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे तैंतीस वॉट का चार्जिंग देखने को मिलने वाला है। तो ऐसे कुछ एक पॉइंट हैं दोस्तों जो कि इस फ़ोन को बेस्ट फ़ोन बना सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। और जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ इस फ़ोन का जो प्राइस होगा वो लगभग चौदह हज़ार रुपये आ सकता है। तो मुझे लगता है कि दोस्तों ये बहुत अच्छा डिवाइस होने वाला है, लेकिन अगर ये री ब्रांडेड आएगा तो नो डाउट ये ट्रोल तो होंगे ही। बाकी आप बताइएगा दोस्तों कि क्या लगता है आपको, क्या प्राइस पे आना चाहिए ये, और ये एक बेस्ट फ़ोन हो सकता है पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में या फिर नहीं। तो चलिए बस यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।